आज हम स्टार्ट कर रहे हैं टेस्ट सीरीज 15। इससे पहले 14 टेस्ट सीरीज हमने बना चुके हैं। लगभग सभी क्वेश्चंस को अगर आप सॉल्व करेंगे और देखेंगे तो काफ़ी क्वेश्चन आपके कवर होंगे जो पेपर में आने लायक है। साथ के साथ मैंने उसको समझा भी रखा है तो दिक्कत आपके नहीं आएगी तैयारी करने में। तो ज़्यादा से ज़्यादा उसको रिवाइज करेंगे तो बढ़िया रहेगा आपके लिए। अब देखो क्वेश्चन जो है, पहला जो क्वेश्चन है नेटवर्किंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। पहले नेटवर्किंग वाले अपने 40 क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद आगे क्वेश्चन करेंगे। Which of the following is the fastest communication channel, ये पूछ रहा है कि सबसे फास्ट जो है वो कम्युनिकेशन चैनल कौन सा होता है। तो सबसे फास्ट जो कम्युनिकेशन चैनल जो है वो आप याद रखिएगा। वैसे तो मैंने वाईफाई और इस तरह से अलग-अलग, अ, उस पर पीपीटी और बनाते हुए यूट्यूब वीडियो बना रखे हैं, लेकिन, अ, आपके उसके अंदर ये सूचना नहीं दे रखी कि कौन सा सबसे फास्टेस्ट है, कुछ अच्छा है, तो आप नोट डाउन कर लीजिए। इसका जो आंसर जो करना है आपको ठीक, वो आपको टिक करना है माइक्रोवेव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। ये हो गया हमारा पहले का माइक्रोवेव। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। Working using fibre optical cable is done as, मतलब फाइबर ऑप्टिकल केबल का अगर आप उपयोग लेते हैं तो उसका क्या फायदा रहता है। अब देखें, तो देखिए फाइबर ऑप्टिकल केबल के बारे में पूछा है, ये कह रहा है कि क्या उसकी हाई बैंडविड्थ होती है, सही बात है, ये थिन भी होता है, पतला भी होता है, हल्का भी होता है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक से इफेक्टेड नहीं होता, क्योंकि लाइट जो है उस पर कभी भी किसी भी प्रकार का कोई इफेक्ट जो है वो नहीं पड़ता है। तो एक बेसिक सी बात है, इससे कोई बड़ी बात नहीं है। फिर कहता है which of the following is considered a broadband communication. अगर आपसे कोई बात पूछता है कि भाई ब्रॉडबैंड कम्युनिकेशन क्या है, तो आपको पूछ रहा है, तो इसका मतलब कहाँ कहाँ अपने ब्रॉडबैंड यूज कर सकते हैं। कोएक्सियल केबल में भी है, फाइबर ऑप्टिकल केबल में भी है, माइक्रोवेव सर्किट में भी है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑल ऑफ द अबव। आगे के लिए ध्यान रखिएगा, ऑल ऑफ द अबव का यही बेनिफिट रहता है कि सारे क्वेश्चन आप पढ़ के याद रखें कि नेक्स्ट टाइम अगर अकेला ये क्वेश्चन आ जाए जिसमें ऑल ऑफ द अबव ना हो तो आपको ध्यान रहे कि भी कोएक्सियल, फाइबर ऑप्टिकल और माइक्रोवेव तीनों ही ब्रॉडबैंड कम्युनिकेशन में उपयोग आते हैं। सही होने का ये अर्थ नहीं है कि आपका ये आगे दिक्कत नहीं करेगा, आप इसको नोट डाउन करके रखें। A device operating at the physical layer, जो फिजिकल लेयर पे कौन सी डिवाइस कहाँ काम करती है ये आपको याद रखना पड़ेगा। और इसके लिए है हमारा रिपीटर, हर एक जो डिवाइस है वो अलग-अलग लेयर पे काम करती है और इससे रिलेटेड जो है वीडियो मैंने यूट्यूब पे आपके लिए बना रखे हैं। अब देखो hub is associated with, hub किससे एसोसिएटेड होता है, five number question. Five number question में देखिए पहला है बस है, रिंग है, स्टार। सिंपल सी बात है कि बीच में एक, अ, टोपोलॉजी के अंदर एक हब लगा हुआ रहता है, बाकी चारों तरफ जो है दूसरे computer क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। तो इसका एग्जाम्पल जो आपका हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, स्टार टोपोलॉजी हो जाएगा हब के लिए।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो कहता है geometric arrangement of devices of the network is called. अगर आप जियोमेट्रिक अरेंजमेंट अगर करते हैं डिवाइसेस का तो आप कौन से नेटवर्क का क्या है वो उपयोग लेते हैं। छह नंबर जो क्वेश्चन है उसका जवाब देखिए, उसका जवाब है जियोमेट्रिक अरेंजमेंट ही टोपोलॉजी कहलाती है। अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछ ले कि अगर हम computer को अरेंज करना चाहते हैं और उसको अलग-अलग तरीकों से अरेंज कर रहे हैं तो ये हमारा क्या कहलाएगा, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टोपोलॉजी कहते हैं। A device that connect to a network without the use of cable, मतलब बिना केबल के अगर कोई डिवाइसेस जुड़ती है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, तो वो केबल का कनेक्शन क्या कहलाता है, वायरलेस कहलाता है। Which of the following topology is not of broadcast type, कहता है कि इसमें से कौन सी ऐसी टोपोलॉजी है जो ब्रॉडकास्ट टाइप की नहीं है। तो ये अच्छा क्वेश्चन है, कॉपी में लिख लीजिएगा। ब्रॉडकास्ट का मतलब एक साथ में कई डायरेक्शन में जो डेटा को नहीं भेज सकता वो जो टोपोलॉजी है वो बस टोपोलॉजी है। तो ये कह रहा है कि नॉट ऑफ ब्रॉडकास्ट टाइप, एक साथ में ब्रॉडकास्टिंग नहीं कर सकता, एक साथ में कई जगह डेटा नहीं भेज सकता। नोट कीजिएगा, लिख लीजिएगा कहीं ना कहीं, नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन आए तो दिक्कत नहीं आएगी। नाइन नंबर क्वेश्चन देखें, ये कहता है कि network component are connected to the same cable, एक ही केबल से जुड़ा हुआ रहता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है जिसकी टोपोलॉजी होती है बस टोपोलॉजी, बीच में वायर होता है, दोनों साइड जो है computer आपके जुड़े हुए रहते हैं। फिर कहता है which of the following topology highest reliability, इसमें से सबसे ज्यादा रिलायबिलिटी किसकी है। अगर एक कोई computer खराब हो जाए, कोई वायर खराब हो जाए, तो सबसे ज्यादा जो रिलायबिलिटी की अगर बात की जाती है तो वो है हमारा जाल, मतलब मैश टोपोलॉजी। सभी computer सभी से सीधे जुड़े हुए रहते हैं, किसी एक के खराब होने से कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। फिर कहता है typical data transfer rate in LAN are of the order, जो टिपिकल डेटा ट्रांसफर रेट है लैन में वो किस ऑर्डर में नापी जाती है। तो ग्यारह नंबर जो है वो आप याद करिएगा, M B P S megabits per second. अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है ये कहता है कि लैन जो यूजर है वो शेयर करता है computer प्रोग्राम और डेटा को। अगर ये कहता है कि लैन अगर डेटा और computer प्रोग्राम को अगर शेयर करें तो आप किसका उपयोग करेंगे, मतलब ऐसा कौन सा सर्वर है, वो है print server. Print server sharing करने का काम करता है प्रोग्राम और डेटा दोनों को। जो बारह नंबर है उसका आंसर है। और नेक्स्ट जो है थर्टी नंबर जो है उसमें कह रहा है कि इथरनेट टोकनिंग और टोकन बस किसके प्रकार है, ये सब प्रकार किसके हैं, लैन के प्रकार होते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क के।
नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि when displaying a web page the application layer use, जब आप वेब पेज दिखाते हो तो आपको पता नहीं है क्या, क्या उसके लिए हम एच टी टी पी का उपयोग नहीं लेते? लेते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखें, पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है कि which protocol use to deliver store mail to receive server. ये कहता है कि इसमें से ऐसा कौन सा जो protocol है जो डिलीवर करता है और मेल को स्टोर करता है और रिसीव करता है। तो जो फिफ्टीन नंबर है उसका आप ध्यान रखिएगा। मैसेज को अगर आप डिलीवर करवाना चाहते हैं तब आप किसका उपयोग लेंगे? एस एम टी पी का। किसका उपयोग लेंगे? एस एम टी पी का उपयोग लेते हैं। तो इसका आंसर जो आपका क्या हो गया? एस एम टी पी हो गया। अब कहते हैं which of the following is not a type of computer network. कहते हैं computer नेटवर्क का टाइप कौन सा नहीं है? लैन वैन मैन तो सुना ही होगा आपने, कभी रैन भी सुना है क्या? तो जो अपना क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, उसका आंसर क्या होगा? थ्री होगा। कहता है which of the following item is not use in local area network. इसमें से ऐसा कौन सा आइटम है जो लोकल एरिया नेटवर्क में यूज नहीं होता? लैन में computer यूज होते हैं, प्रिंटर यूज होते हैं, केबल यूज होते हैं, मॉडेम तो भाई इंटरनेट में यूज होता है, है ना, लैन के लिए उपयोग नहीं होता कभी भी। नेक्स्ट देखो अठारह नंबर, ये कहता है which one of the following is a key function of firewall. आगे फायरवॉल का की फंक्शन क्या है? तो आपको ध्यान रखना चाहिए उसका की फंक्शन क्या है, मॉनिटरिंग, मॉनिटर करना। फायरवॉल का यही काम होता है। उन्नीस नंबर देखो, mechanism to protect network from outside attack. ऐसा कौन सा मैकेनिज्म है जो आउटसाइड अटैक से आपको बचाव करता है? कौन सा है जो बाहर से आपको बचाव करके बताएगा? वो है फायरवॉल। अंदर की सुरक्षा के लिए एंटीवायरस होता है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? Firewall. All of the following are example of real security and privacy risk except. कहता है कि इसमें सभी के सभी प्राइवेसी और रिस्क सिक्योरिटी जो है एग्जाम्पल उसके होते हैं। तो बीस नंबर जो है उसे आप ध्यान रखिएगा। वायरस जो है वो आपकी सिक्योरिटी को भी नुकसान पहुंचाता है और आपके प्राइवेट डेटा को भी नुकसान पहुंचा देता है। Mechanism that is use to convert domain name into IP address. इसमें से कौन सा ऐसा मैकेनिज्म है जो डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में बदल देता है? तो इक्कीस नंबर जो है वो आप ध्यान रखिएगा, वो है डोमेन नेम सर्वर डीएनएस। वही क्या करता है, डोमेन नेम को बताता है कि इसका आईपी एड्रेस क्या होगा। बाईस नंबर देखिए, which of the following is not a part of email. इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो ईमेल में नहीं लिखा जाता?
है ना, इंटरनेट का क्वेश्चन है। तो 22 नंबर आप देखें, protocol कभी भी email में नहीं लिखा जाता। कभी आप ऐसे थोड़े लिखते हो एच टी टी पी करके फिर email का एड्रेस लिखते हो, नहीं लिखते। यूजर नेम होता है, डोमेन का नाम होता है। 23 नंबर क्वेश्चन देखें, कहता है कि allow you to access your email from anywhere, जो आपके email को कहीं पर भी एक्सेस करने में मदद करता है, ऐसी कौन सी चीज़ है? नहीं, वो है वेब मेल इंटरफेस। क्या है? नोट डाउन कीजिएगा, वेब मेल इंटरफेस, मतलब वेबसाइट खोल के जो आप मेल खोलते हो ना, उसको बोला जाता है वेब मेल इंटरफेस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर है 24, in which of the following use to write web page. इसमें से ऐसा कौन सा तरीका है जो वेब पेज को लिखने में मदद करता है? अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कहता है which in which of the following, मतलब use to write web page. Web page लिखने के लिए आप किसका उपयोग लेते हैं? 24 नंबर वेब पेज लिखने के लिए आप किसका यूज करते हैं? एच टी एम एल का। To send data message to and from a computer, the network software puts the message information in a, मतलब ये कह रहा है कि डेटा को भेजने के लिए और the network software puts the message information in a, तो आखिर जो मैसेज है वो कहाँ पुट किए जाते हैं? तो 25 नंबर में आप देखें, जो भी हमारी इंफॉर्मेशन है, जब भी हम लोग कोई इंफॉर्मेशन को भेजते हैं या उसको पुट करते हैं, तब हम उसको किसके रूप में करते हैं? पैकेट के रूप में पुट करते हैं। फिर इसके बाद ये कह रहा है कि ये नेटवर्क अगर 25 computer जुड़े हुए हैं तो कौन सी टोपोलॉजी है जो मोस्ट एक्सटेंसिव केबलिंग का उपयोग लेगी? 26 नंबर, तो केबलिंग के अंदर आप ध्यान रखना कि जो सबसे ज़्यादा केबलिंग यूज करेगी वो कौन सी है? मैश टोपोलॉजी है। उसके बाद ये 27 नंबर आप देखें, 27 नंबर में कह रहा है कि आईपी इज रेस्पॉन्सिबल फॉर, जो आईपी जो है वो किस चीज़ के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है? इंटरनेट protocol कम्युनिकेशन करने के लिए। Where TCP is responsible for, और टीसीपी किसके लिए कम्युनिकेशन करने के लिए होता है? तो हमेशा ध्यान रखना कि आईपी सर्वर से सर्वर के बीच, होस्ट टू होस्ट, मतलब एक computer से दूसरे computer, और टीसीपी जो होता है वो जो कम्युनिकेशन होता है वो प्रोसेस टू प्रोसेस कहलवाता है। तो ये नोट डाउन करने वाली बात है कि आईपी जो है एक होस्ट से दूसरे होस्ट के लिए, और जो प्रोसेस टू प्रोसेस अगर हम लोग रेस्पॉन्सिबिलिटी की बात करते हैं कम्युनिकेशन की, तब हम किसका उपयोग लेते हैं? टीसीपी का। नेक्स्ट देखिए, the information to be communicated in a data communication system is known as, ये कह रहा है कि ऐसा कौन सा आपका जो है इंफॉर्मेशन है जो कम्युनिकेशन करने में या यूज में आती है डेटा कम्युनिकेशन के लिए, उसको आप क्या बोलते हैं? मतलब मीडियम नहीं होता, protocol नहीं होता, हमारा क्या होगा, मैसेज होगा जिसके द्वारा हम लोग क्या करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मैसेज कम्युनिकेशन। नहीं कहता है which of the following is an advantage of using fibre optical data transmission. Fibre optical data transmission का क्या एडवांटेज होता है? तो resistance to data theft, data चोरी को रोक सकता है, फास्ट डेटा ट्रांसमिशन रेट भी उसके अंदर होती है और लो नॉइस लेवल भी उसके अंदर होती है। तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव होगा। तो ये इसका एडवांटेज हो गया 29 का। अब देखिए नेक्स्ट कहता है कि in a ring topology the computer in position of the can transmit data. ये कह रहा है कि रिंग जो टोपोलॉजी है उसके अंदर आप जो कंट्रोल जो करते हो डेटा पे, वो किसकी मदद से आप लोग कर सकते हो। तो जो 30 नंबर है उसमें आपको ध्यान रहना चाहिए, सी एस एम ए और टोकन रिंग टोपोलॉजी होती है जिसमें जिसके पास टोकन होता है वही डेटा को क्या कर सकता है, ट्रांसफ़र कर सकता है, बाकी लोग डेटा को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। अब देखिए नेक्स्ट चीज़, in an alternate name for the completely interconnected network topology. Completely जो इंटरनेटवर्क कनेक्टिविटी जो टोपोलॉजी होती है वो किसके अंदर पाई जाती है? तो कंप्लीटली अभी ये तीसरा जवाब आया है इसका, कौन सा होगा, मैश। मैश जो होता है वो कंप्लीटली सारे computer जो है एक दूसरे से क्या होते हैं, जुड़े हुए रहते हैं। फिर कहता है which of the following transmission media work on the principle of total internal reflection. पूर्ण आंतरिक परावर्तन के अनुसार इसमें से कौन सा ऐसा केबल है जो काम करता है? तो आपको पता ही होगा ऑप्टिकल फाइबर केबल है जिसमें अलग-अलग तरह की क्लेडिंग होती है, तो डेटा का नुकसान नहीं होता है और डेटा जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण अंदर का अंदर ही रह जाता है। तो ये हमारे सारे क्वेश्चन जो थे हमने किससे रिलेटेड करे हैं, नेटवर्किंग से रिलेटेड करे हैं। अब हम लोग करेंगे डेटाबेस से रिलेटेड क्वेश्चन, डीबीएमएस के क्वेश्चन। ये कहता है क्वेल, क्यू यू ई एल, एक क्वेरी लैंग्वेज है, कौन से डेटाबेस पर यूज होती है? 33 नंबर आप नोट डाउन कर लीजिएगा, एनग्रेस। जैसे आप एसक्यूएल यूज करते हो ना, वैसे क्वेल भी एक क्वेरी लैंग्वेज है, लिख लीजिएगा, किसी बुक में नहीं मिलेगा, नोट डाउन करके रखिए। mcq इसीलिए बनाए जाते हैं, है ना। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि पीछे वाले भी जो है एक बार mcq आप दोबारा से देख के देखोगे ना तो उससे आपको पता लगेगा कि आप प्रैक्टिकली उस चीज़ को वापस से गेट कर पाए हैं कि नहीं कर पाए। ये नहीं आप आगे से आगे करते जा रहे हैं, पीछे वाले आपको अभी जो कमी है वो आपने अभी तक सुधारी नहीं, पीछे वाले सुधारते हुए आगे बढ़ो। अब ये कह रहे हैं कि every B C N F is in, B C N F आखिर किसके अंदर होता है?
थर्टी फोर, थर्टी फोर है थर्ड नॉर्मल फॉर्म, ये तो सबको ही पता है। थ्री एन एफ के बाद में ही किसका उपयोग लिया जाता है, बी सी एन एफ का उपयोग लिया जाता है, उसी में ही वो पाया जाता है। कहते भी है कि सभी बी सी एन एफ क्या होते हैं, थ्री एन एफ होते हैं, लेकिन सभी थ्री एन एफ जो है वो बी सी एन एफ नहीं होते। फंक्शनल डिपेंडेंसी आखिर किसको बनाती है, हमें पता है। हम जब नॉर्मलाइजेशन पढ़ते हैं तो हम कहते भी ये की बन रही है, इसमें ये की बन रही है, इसमें ये की बन रही है, तो की डिपेंडेंसी के लिए वजह से होती है फंक्शनल डिपेंडेंसी। मैं कह रहा है कि every Boyce Codd normal form decomposition. देखो डीकम्पोजिशन मतलब उसको अलग-अलग पार्ट के अंदर क्या करना, डिवाइड करना। ये कह रहा है कि आखिर क्यों किया जाता है। अगर आप डिपेंडेंसी बनाकर रखना चाहते हैं तब तो आप डीकम्पोजिशन करेंगे, है ना। Need be dependency preserving, dependency अगर बनाकर रखनी है तब आप बी सी एन एफ का उपयोग, डीकम्पोजिशन का उपयोग लेते हैं, मतलब उसको अलग-अलग टुकड़ों में डिवाइड करके रखना चाहते हैं, ठीक है। उसमें आप ये ध्यान रखते हैं कि अलग-अलग टेबल बन तो रही है, लेकिन कौन किस पे डिपेंड कर रहा है वो टेबल उसके साथ ही अलग हो जाती है। इसको बोलते हैं डिपेंडेंसी प्रिजर्विंग। ये नहीं कि आपने उनकी डिपेंडेंसी हटा दी। अब कह रहे हैं which normal form is most desirable, सबसे ज़्यादा जो नॉर्मल फॉर्म है जो डिजायर की जाती है, जिसका उपयोग लिया जाता है, वो डी के एन एफ है। अब आप कहेंगे डी के एन एफ तो सबसे लास्ट में यूज होता है, लेकिन डिजायरेबल कैसे हुआ? रीजन ये होता है कि डोमेन की नॉर्मल फॉर्म जो सबसे लास्ट नॉर्मल फॉर्म है वो हम लोग नॉर्मल कंडीशन लगाकर हम हमारा डेटा अलग-अलग रखना चाहते हैं। तो अगर आपको ये बात याद नहीं रहती है या आपने पहली बार सुनी है तो लिख के रख लो, इसीलिए ही mcq किए जाते हैं। जैसा कि मैं आपको शुरू से ही कह रहा हूँ, D K N F most desirable normal form है। अब देखिए थर्टी एट नंबर, 38 नंबर कहते हैं the main disadvantage of index sequential file is, जो मेन नुकसान जो है इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल ऑर्गेनाइजेशन का क्या होता है। देखो इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल होती क्या, पहले तो आपको ये भी नहीं पता होगा। सीक्वेंशियल फाइल होती है जब आप किसी भी डेटा को वन बाय वन एक्सेस करते हैं वो सीक्वेंशियल फाइल होती है। रैंडम फाइल क्या होती है, जब डेटा को आप कहीं से भी एक्सेस कर लेते हैं उसको रैंडम फाइल होती है। मैंने एक नोट्स दी है जिसमें डेटा प्रोसेसिंग नाम से चैप्टर है, जिसमें चारों के चारों मैंने समझा रखे हैं 93 पेजेस के ऑल नोट्स के अंदर। उसमें दिया हुआ है इंडेक्स सीक्वेंशियल फाइल क्या होती है। तो आप ध्यान रखना कि जो अलग सी इंडेक्सिंग बना के रखेगी वही फाइल के साइज को क्या कर देगी, डिग्रेड कर देती है। तो परफॉर्मेंस डिग्रेड हो जाती है फाइल का साइज बढ़ने से।
क्यों? क्योंकि उसके साथ इंडेक्सिंग भी बढ़ जाती है। 39 नंबर देखिएगा, 39 में ये कहता है the redundant storage of search की value of B plus tree is eliminated in DS और डीबीएमएस दोनों में ही बी प्लस ट्री पाया जाता है। डीबीएमएस और ds डेटाबेस के अंदर भी बी प्लस होता है, इसके अंदर भी होता है। अभी कहता है कि जो रिपीटेशन हो रहा है किसी भी स्टोरेज का, उसको ढूँढने के लिए हमें किसकी जरूरत पड़ती है? सर्च की की जरूरत पड़ती है। और सर्च की value in B plus tree में कैसे हटाई जाती है, ये पूछ रहा है। सर्च की वैल्यू बी प्लस ट्री में कैसे हटाई जाती है, तभी तो हम लोग किसका उपयोग लेते हैं? बी माइनस ट्री का। अगर आपने ये ट्री बी प्लस और बी माइनस ट्री पहली बार सुना है, जैसे कि नोट्स में नहीं होगा, तो आप लिख के रख लीजिए, एक बी प्लस ट्री होता है, एक बी माइनस ट्री होता है। बी माइनस ट्री अंदर से इंटरकनेक्टेड होता है, सभी नोड्स जो होते हैं वो आपस में जुड़े हुए रहते हैं और वो एलिमिनेट करता है सर्च की के उपयोग को, उसके स्टोरेज को। ये आपको याद रखना पड़ेगा। इसके अलावा जो बेसिक है वो ds में आपको बताई जाएगी। उसके बाद में है the strategy for processing a query is improved by, ये कह रहा है कि ऐसी कौन सी स्ट्रेटेजी है जो क्वेरी प्रोसेसिंग को इम्प्रूव कर देती है। तो 40 नंबर जो है उसका आंसर जो है उसको बोलते हैं क्वेरी ऑप्टिमाइजेशन। किसी भी चीज़ को बढ़ाना क्या कहलाता है? क्वेरी ऑप्टिमाइजेशन कहलाता है। अगले जो क्वेश्चन है वो बेसिक और computer आर्किटेक्चर के कॉम्बिनेशन है। अब देखिए 41 नंबर जो क्वेश्चन है ये कह रहा है कि which key is used in combination with another key to perform a specific task. ऐसी कौन सी की है जो किसी भी टास्क को कंट्रोल करती है, वो कौन सी की है हमारी? कंट्रोल की, नाम से ही पता लग रहा है। 42 देखे, the rate at which scanning is repeated in CRT is called, मतलब ऐसी कौन सी रेट है जिसमें स्कैनिंग रिपीट होती है, उसको बोलते हैं रिफ्रेश रेट। रिफ्रेश रेट क्या होता है? हमारी जो भी स्क्रीन है उस पर पिक्सल आपको दिखाई देते हैं और वो पिक्सल हटते हैं तब नए पिक्सल जनरेट होते हैं, तभी तो हमें पिक्चर दिखाई देती है, ऐसे ही थोड़ी ना दिखाई देती है। फिर कहता है the transfer of data from a CPU to peripheral devices, ये कह रहा है कि जो डेटा जो ट्रांसफर होता है वो सीपीयू से पेरिफेरल डिवाइसेस पे computer is achieved through, computer उसको कैसे अचीव करता है। 43, 43 में ये क्या कह रहा है, तो आप ये ध्यान रखिएगा, सीपीयू और पेरिफेरल डिवाइसेस के बीच में इनपुट आउटपुट पोर्ट पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? इनपुट आउटपुट पोर्ट पाए जाते हैं। तो क्वेश्चन क्या कर रहा है, the transfer of data from a CPU to peripheral devices of computer is achieved through, कैसे उसको आप अचीव कर सकते हैं, तो उसको आप लिख के रख लीजिएगा कि इनपुट आउटपुट पोर्ट के द्वारा अचीव कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the cache is used because reading external memory is very compare to the speed of processor. मतलब देखो क्या होता है कि कैश मेमोरी मैंने computer आर्किटेक्चर में कई बार आपको समझाई है कि कैश मेमोरी क्या होता है, ऐसा डेटा जो हमारे बार-बार उपयोग में आ रहा है उसे हम लोग कैश मेमोरी में रख लेते हैं। क्यों, क्यों, क्यों रख लेते हैं, यही तो ये पूछ रहा है, क्योंकि हार्ड डिस्क की स्पीड तो भाई स्लो होती है, स्पीड तो बढ़िया प्राइमरी मेमोरी की होती है, इसका मतलब उसको प्राइमरी मेमोरी में लेके आना पड़ेगा। अब देखिए 45 नंबर क्वेश्चन देखिए, external device such as printer, keyboard and modem are known as external devices. जैसे कि प्रिंटर है, कीबोर्ड है, मॉडेम है, आप इसे क्या बोलते हैं बेसिक में? पेरिफेरल डिवाइसेस बोलते हैं। बहुत बार नाम सुना होगा आपने, तो इसको नाम बोलते हैं पेरिफेरल डिवाइसेस। ये है बेसिक के क्वेश्चन, computer आर्किटेक्चर के क्वेश्चन। अब देखिए 46 नंबर, ये कहता है कि which of the following device is having a highest priority while assigning interrupt. ये कहता है कि आखिर इंटरप्ट अगर आप देना चाहते हो तो सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसकी है जिससे इंटरप्ट दिया जा सकता है। तो आप ध्यान रखिएगा वो है कीबोर्ड। कभी भी हार्ड डिस्क से आप कैसे इंटरप्ट दोगे, कीबोर्ड से तो आप इंटरप्ट देते हो। इंटरप्ट के नाम भी सुनोगे, external interrupt, internal interrupt, application interrupt. Computer architecture में तो कीबोर्ड में कंट्रोल अल्ट प्लस डिलीट की जब आप दबाते हो ना तो उससे भी इंटरप्ट जनरेट होता है। नेक्स्ट के देखिए question, the ability to temporary halt the CPU use this time to send information on buses is called. ये कह रहा है कि टेम्परेरी अगर आप हॉल्ट करते हैं सीपीयू को और इस टाइम अगर आप इंफॉर्मेशन को भेजते हैं बसेस पे, तब आप उसे क्या बोलेंगे? 47 साइकिल स्टीलिंग। अगर आपने गलती से डीएमए पढ़े हैं मेरे नोट्स में तो आपने पढ़ा होगा डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस में जो कंट्रोल सीपीयू के पास में था वो कंट्रोल आज छोड़ के बसेस का जो है वो किसके पास चला गया है? डीएमए के कारण, डीएमए के पास, जिसको हम क्या बोलते हैं, इस तरीके को हम लोग साइकिल स्टीलिंग कहते हैं। On buses is called cycle stealing, ये डेफिनेशन है। फिर नेक्स्ट कहता है in implementing interrupt action that is done by the hardware include. ये कह रहा है कि इसमें से अगर आप इंटरप्ट आता है action that is done by the hardware include, तो हार्डवेयर किस चीज को इंक्लूड करेगा? तो देखिए पहला कह रहा है source all register on stack, register से लेगा सभी source, sourcing the interrupt vector into special register, ये बात सही है। अगर आपने प्रायोरिटी इंटरप्ट मेरे वाला देखे नोट्स तो उसमें आपने देखा होगा कि हमारा जो डेटा है रजिस्टर का वो इंटरप्ट वेक्टर के अंदर स्टोर हो जाता है। Fetching the address of the interrupt handler, और उसको एक्सेस करने में मदद कौन करता है? इंटरप्ट हैंडलर करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ नंबर इसका आंसर हो जाएगा।
The data transfer scheme which prevent the CPU from doing any other task while it is waiting for data transfer. अच्छा, वो डेटा को भेजना चाहता है from doing of any other task while it is waiting for data transfer, जबकि वो डेटा ट्रांसफर के लिए वेट कर रहा है, तब वो किसका उपयोग लेगा? तो आपको पता होना चाहिए, अगर आपने पढ़ा है तो program input output. Program input output पहला मेथड है, दूसरा मेथड होता है इंटरप्ट इनपुट आउटपुट और तीसरा मेथड होता है डीएमए। इसलिए कहता हूँ एक ही नोट्स पे विश्वास करो, उसके अंदर चीजें लिखी हुई है, तीनों के तीनों प्रकार लिखे हुए हैं और उसमें पहला प्रकार ही प्रोग्राम इनपुट आउटपुट है computer आर्किटेक्चर के फिफ्थ नंबर चैप्टर के अंदर, डेटा ट्रांसफर मोड के अंदर। अब देखें नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हम लोग देखते हैं। अब देखिए पचास नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है कि सही मैचिंग कौन सी है पचास नंबर के अंदर, फिफ्टी नंबर के अंदर। तो पहला जो है वो कह रहा है DMA input output, DMA input output जो है ए वो किससे रिलेटेड है, डिस्क से रिलेटेड है, है ना। और उसके बाद में कैश जो है वो किसके फ़ायदा होता है, हाई स्पीड के लिए यूज में आती है। और इंटरप्ट, इंटरप्ट कहाँ किससे रिलेटेड है, प्रिंटर से। और कंडीशन कोड रजिस्टर किससे रिलेटेड है, एएलयू से। ठीक है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, दूसरा आंसर हो जाएगा कि किसके साथ पेयर बनाता है, करेक्ट मैचिंग कौन सी है। अब देखिए इक्यावन नंबर क्या कह रहा है, which output device is use for translating information from a computer into pictorial form. इसमें से ये कह रहा है कि पिक्टोरियल फॉर्म के अंदर इनमें से कौन सा ऐसा तरीका है जो इस तरह से उसको कन्वर्ट कर देता है। तो आप ध्यान रखा, नक्शे वक्शे जो बनाए जाते हैं वो किससे बनाए जाते हैं, प्लोटर में बनाए जाते हैं। फिर नेक्स्ट 52 नंबर देखिए, 52 नंबर ये कह रहा है कि this is content that is recorded at the time of manu manufacture and that can't be changed और इरेज बाय द यूजर। ना तो उसको चेंज किया जा सकता है ना उसे इरेज किया जा सकता है। तो 52 नंबर उसको क्या बोलते हैं, रीड ओनली। ना तो आप उसे बदल सकते हो ना उसे चेंज कर सकते हो, रीड ओनली उसी के बोला जाता है। तिरपन नंबर, 53 नंबर, तिरपन नंबर में क्या कह रहा है, कह रहा है which of the following statement is correct about the program counter. Program counter के बारे में इनमें से सही बात कौन सी है, program counter point to the instruction to be executed. पता है कि प्रोग्राम पीसी एक ऐसा काउंटर है, इंस्ट्रक्शन साइकिल के समय मैंने आपको बताया था, जो एक एक करके इंस्ट्रक्शन को लाने का काम करता है। 54 नंबर, 54 नंबर में क्या कर रहा है, the term refer to data storage system that makes it possible for a computer और electronic device to store and retrieve data. मतलब इसमें से ऐसी कौन सी टर्म है जो डेटा को प्राप्त करने के लिए और उसको स्टोर करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के रूप में काम में आती है, तो वो कौन सी टेक्नोलॉजी है, स्टोर टेक्नोलॉजी है, स्टोरेज टेक्नोलॉजी है। पिछले नंबर देखें, पिछवे नंबर में क्या कह रहा है, 55 नंबर के अंदर ये कह रहा है कि magnetic tape is not practical for application where data must be quickly recalled because tape is, कह रहा है मैग्नेटिक टेप है वो प्रैक्टिकली अच्छी नहीं है, किसके लिए, क्विकली रिकॉल करने के लिए। कौन सा ऐसा तरीका है जिसमें बढ़िया नहीं रहती, तो हमेशा ध्यान रखना सीक्वेंशियल एक्सेस मीडियम की वजह से ये इस तरह के काम नहीं कर पाती। 56 नंबर देखें, 56 नंबर में क्या कह रहा है कि इसमें से which of the following processor register are used to fetch and execute operation. Fetch और एग्जीक्यूट ऑपरेशन करने में निम्न में से किसका उपयोग, रजिस्टर का उपयोग लिया जाता है। तो आपको इंस्ट्रक्शन साइकिल पढ़ना पड़ेगा, उससे आपको पता लगेगा कि कौन-कौन से रजिस्टर उसमें यूज में आते हैं। प्रोग्राम काउंटर यूज में आता है, ठीक है, और इंस्ट्रक्शन रजिस्टर भी यूज में आता है फैच और एग्जीक्यूट, और मेमोरी एड्रेस रजिस्टर भी काम में आता है। तो हिसाब से तो इसका तीनों ही होगा, ठीक है। तो इसका फोर्थ भी किया जा सकता है या आप टिक भी कर सकते हो, मतलब तीनों के तीनों इंस्ट्रक्शन साइकिल के अंदर यूज में हमारे आते हैं फैच और एग्जीक्यूट करने में। अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है हमारा 57 number, the technique that extend storage capacity of main memory beyond the actual size of the main memory is called. अगर मेन मेमोरी से ज़्यादा की अगर साइज की अगर मेमोरी होती है तो क्या होता है, तो आप बेसिक सी बात है याद रखिएगा, मेन मेमोरी से अगर ज़्यादा की साइज की मेमोरी होती है तो मेन मेमोरी तो कम पड़ जाती है, फिर आकर मेमोरी किसका उपयोग लेती है, हार्ड डिस्क का कुछ भाग वो प्राइमरी मेमोरी की तरह उपयोग लेती है, और वो जब उसको उपयोग लेती है तब हम उसको वर्चुअल स्टोरेज कहते हैं, वर्चुअल मेमोरी कहते हैं, ये याद रखिएगा। The primary device that a computer use to store information is, ये कह रहा है कि प्राइमरी डिवाइस ऐसी कौन सी है जो computer में इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए क्या होती है, उपयोग आती है। आपको पता है computer में आजकल किसका उपयोग लिया जाता है, हार्ड डिस्क का उपयोग लिया जाता है, जो सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है स्टोरेज को स्टोर करने के लिए। 59 नंबर देखें, 59 नंबर कह रहा है is the ability of device to jump directly to the requested data. एक जगह से सीधा किसी भी जगह जो डेटा को पहुंचा देता है उसको रैंडम एक्सेस कहते हैं, जैसे कि सीडी में, पेन ड्राइव में, हार्ड डिस्क में सीधा रैंडम एक्सेस होता है, सीधा आप उस डेटा को उपयोग ले सकते हैं। 60 नंबर देखें, the storage device use to compensate for the difference in rates of flow of data from one device to another is termed as. मतलब ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि अगर आपकी स्टोरेज डिवाइस है वो अगर कंपनसेट करना चाहती है उनके स्पीड की वजह से, मतलब उसको कंट्रोल करना चाहती है, तो किसका उपयोग ले? तो आप हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप कोई सूचना भेजना चाहते हैं और उसको आप कंट्रोल चाहते हैं तो उसके लिए बफर होता है। बफर टेम्परेरी रूप से उसको स्टोर करता है। जैसे कि आप लोग यूट्यूब में देखिएगा, एक साथ सारी इंफॉर्मेशन नहीं आती है, बीच में कुछ इंफॉर्मेशन एज ए बफर के रूप में आती है, फिर वो धीरे धीरे उसको रिकॉल करता है। उसके बाद देखिए 61 number, in order to reproduce sound a compact disc audio player use. आखिर compact disc audio player sound के लिए किसका उपयोग लेता है? आपको पता होना चाहिए कि सीडी को रीड करने के लिए लेजर बीम का उपयोग होता है या लेंस का उपयोग होता है, जिसके द्वारा सीडी को रीड किया जाता है। ये बात यही पूछ रहा है कि सीडी को किसके द्वारा रीड किया जाता है। 62 नंबर देखे, which of the following are advantage of CD ROM as a storage media. इसमें कह रहा है कि सीडी रोम स्टोरेज मीडिया का क्या एग्जांपल है? तो सीडी रोम एक एक्सपेंसिव वे है। CD ROM disk retrieve data and information more quickly, जल्दी दे देता है। CD ROM makes less error than magnetic media, magnetic media की तरह उसकी तुलना में कम नुकसान होता है। तो पता ही है, all of the, all of the above इसका आंसर हो जाए। सीडी तो आजकल यूज ही नहीं होती, ये तो एक तरह से हिस्ट्री बन चुकी है सेकेंडरी मेमोरी के अंदर। 63 जो क्वेश्चन है उसको देखिए आप, कहते हैं acts as a temporary high speed. Temporary high speed कौन देने का काम करता है? मेमोरी और सीपीयू के बीच में आपको अभी बताया था कि अगर प्राइमरी मेमोरी कम पड़ जाए तो सेकेंडरी मेमोरी का कुछ हिस्सा एज ए प्राइमरी मेमोरी की तरह उपयोग लिया जा सकता है, लेकिन उसको तो हम लोग वर्चुअल मेमोरी कहते हैं। लेकिन ऐसी मेमोरी जो आपको लगता है कि हमें तो बार-बार जरूरत पड़ती है, तो ऐसी मेमोरी को उठा के आप कैश मेमोरी में रख दो, कैश मेमोरी से वो डेटा बार-बार आपको मिलता रहेगा। ये सब बातें computer आर्किटेक्चर में पढ़ाई हुई है, बस ज़रूरत है नोट्स को एक बार पढ़ने की, फिर mcq करने की और पहले वाले mcq को भी दोबारा से दोहराने की। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कौन सी लैंग्वेज के बारे में, c language के कुछ बेसिक क्वेश्चन के बारे में। अब कह रहे हैं निम्न से कौन सा मान्य वेरिएबल नहीं है, सही वेरिएबल कौन सा नहीं है इसमें से। तो सभी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सभी मान्य है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या गलती है? कोई गलती नहीं है। और देखो निम्न से कौन सा मान्य वेरिएबल नहीं है, इसमें कौन सा नहीं है? 65 के अंदर, 65 के अंदर, अ, जो है नंबर से स्टार्ट नहीं होता, ये नहीं है कभी। उसके बाद देखो 66, 66 की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये कहता है कि सी में सभी कीवर्ड होते हैं, पता ही है लगभग सारे लोअर केस में लिखे जाते हैं। 67, 67 में क्या कह रहा है? 67 में कह रहा है कि इनमें से कौन सा मान्य वेरिएबल नहीं है, सही वेरिएबल इनमें से कौन सा नहीं है। तो डॉलर से कभी भी स्टार्ट नहीं होता है, java में होता है डॉलर से स्टार्ट। तो नेक्स्ट क्या कह रहा है? 68, 68 में क्या कह रहा है? 68 में कह रहा है कि सी में सही कथन कौन सा है। तो ये सही कथन है। सी वेरिएबल के वेरिएबल के नाम एक नंबर से शुरू नहीं हो सकता, ये बात दिख ही रही है कि वेरिएबल का नाम कभी भी नंबर से शुरू नहीं होता, सही है बात। सी में इंटीजर का साइज क्या होता है पता है, ये पुराना जो वर्जन है उससे तो दो बाइट होता है, और जो नया जो वर्जन होता है उसमें क्या होता है, चार बाइट होता है। तो आंसर हो ही गया दो और चार। अब नेक्स्ट कह रहा है कि सी कोड का आउटपुट क्या होएगा सत्तर नंबर के लिए, तो सेवनटीन के लिए आउटपुट क्या है, ये एरर आ जाएगी, इस तरह से थोड़ी लिखा जाता है, तो ये तो एरर आनी है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा सत्तर का तीन हो जाएगा, कंपाइल टाइम एरर। सेवेंटी वन में दस हज़ार डाल दिया, वाई की वैल्यू चौंतीस डाल दी, परसेंटेज ही वाई को प्रिंट करवा रहा है हेलो वर्ल्ड के साथ में। अब क्या छपेगा सेवेंटी वन के अंदर, तो सेवेंटी वन में भी इस तरह से आपने देखो लिखने का जो तरीका जो है, हेलो वर्ल्ड आपने लिखा, डबल कोटेशन शुरू करा, ठीक है, इंट मेन लिखा, रिटर्न जीरो लिखा, और आप y की वैल्यू को प्रिंट करवा रहे हैं। तो इसका जो है हेलो वर्ल्ड, हेलो वर्ल्ड और सेवेंटी वन जो है इसे प्रिंट हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसमें गलती देखिए, इसमें दोनों वेरिएबल का नाम जो है वो इसने क्या ले रखा है, सेम ले रखा है, तो ये क्या हो गया, कंपाइल टाइम एरर हो गई, ठीक है। और यहाँ पे एक्स नाम का वेरिएबल ही नहीं लिया था, तो ये भी एरर हो गई। अब देखिए नेक्स्ट चीज सेवेंटी टू नंबर, सेवेंटी टू के लिए अगर हम लोग बात करते हैं तो कहता है निम्न से कौन सा मान्य वेरिएबल नहीं है, कब मान्य वेरिएबल नहीं है, ये कोई वेरिएबल थोड़ी ना है, ये क्या है, कांस्टेंट है। तो सेवेंटी टू का क्या हो गया, फोर आपका आंसर हो गया। अब देखिए सेवेंटी थ्री की अगर बात करते हैं, ये कहता है कि सेवेंटी थ्री के अंदर computer वायरस होता है। computer वायरस क्या होता है, computer वायरस मानव प्राणियों को तो नुकसान पहुंचाता नहीं है, रिपीट होता रहता है, ठीक है। निम्न में से कौन सा एक प्रकार का वायरस नहीं है, सेवेंटी फोर कौन सा वायरस नहीं है, पता ही है, ये मल्टीपार, ये किस नाम से कोई वायरस थोड़ी ना होता है। फिर कहता है computer एक मलेशियस कोड है जो अन्य प्रोग्राम कॉपी करके अपनी प्रतिकृति या रेप्लिकेशन को बनाता रहता है, वो क्या होता है, तो इसे पूछ रहा है सेवेंटी फाइव नंबर में, तो इसका आंसर क्या हो गया, वायरस है जो अपनी प्रतिकृति बनाता रहता है। सेवेंटी सिक्स में देखो, सेवेंटी सिक्स जो है उसके अंदर देखें, नहीं आपका देखो जो है वापस से देख लें, देखो सेवेंटी थ्री का तो बी हो गया, सेवेंटी फोर जो है उसका आंसर क्या होगा? उसका आंसर हो गया मल्टीपल, ठीक है। 75 देखते हैं, 75 का आंसर जो हो गया वो हो गया वायरस, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब आते हैं 76 में, निम्न से कौन सा वायरस फैलाने का एक आदर्श तरीका नहीं है, सही तरीका कौन सा नहीं है जिससे वायरस फैलता है? तो ये हो गया ऑफिशियल, ये तो एंटीवायरस की सीडी, ऐसे कोई वायरस थोड़ी ना फैलता है। उसके बाद में आपके ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर ये पूछ रहा है एप्पल सेकंड का वायरस कब आया था। बढ़िया क्वेश्चन है, याद रखने लायक है, तो आप याद रख लीजिए 1981 में ये वायरस जो है आपका आया था। अब देखिए उसके बाद ये कह रहा है कि एप्पल computer के लिए पहला वायरस अस्तित्व में नहीं आया, कौन सा आया था? वापस वो सेम ही क्वेश्चन दोनों तरीकों से पूछा, एप्पल सेकंड ही आ गया, पहले वाले का आंसर इसके अंदर दे रखा है, है ना। अब आते हैं नाइन इसके अंदर, तो इसका आंसर है कौन सा खुद को छुपाता है, तो मैंने तो पता लगा खुद को छुपाता है, वायरस हाइड है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तो कुछ बना ही नहीं, इसको तो आप छोड़ दो। विभिन्न तरीके कौन से है वो पूछ रहा है ये। तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है और 80 नंबर जो है ये सारे के सारे जो है सिक्योरिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपके computer के हार्ड डिस्क में वायरस लाने का सबसे पहला और आम तरीका कौन सा है? ज़्यादातर आपको पता ही है कि वॉर्म्स है या कोई भी किसी तरह के ये इसी तरह से आपके या email ज़्यादातर जो यूज आता है वो आप कोई चीज़ इंस्टॉल करते हैं तब वो वायरस आ जाता है।